है। ऐसे मौके पर मुझे महात्मा गांधी की एक बात याद आती है, हमेशा याद आती है। उन्होंने एक बार कहा था, जब इंसान अपने आप से ज़्यादा दुखी होता है, जब अपने आप से ज़्यादा दुखी महसूस करते हैं, तो आप अपने दरवाजे पर बैठ जाएं और उधर से जितने भी इंसान आ जा रहे हैं उनको आप सिर्फ वॉच करें, देखें, आप पाएंगे कि 50% से ज़्यादा लोग आपसे भी कमज़ोर हैं। पृथ्वी पर ऐसे बहुत सारे लोग हैं, बहुत बड़े ऐसे महापुरुष भी हैं, अपने अपने सेक्टर में बड़े बड़े विद्वान लोग, अपने अपने सेक्टर में महारथी लोग, जो कभी ना कभी डिप्रेशन में गए हैं। डिप्रेशन एक क्षणिक समय के लिए, ऐसा नहीं है जो कोई इंसान डिप्रेशन में नहीं जा सकता है। अगर ये क्षणिक है तो कोई बात नहीं, सब इंसान दो चार घंटे के लिए, दो चार दिन के लिए तनाव में रहता है, लेकिन ये जब लंबे समय तक रहने लगे तो ये बहुत ही घातक हो जाता है। बहुत सारे ऐसे मैं इंसानों को जानता हूँ जो अपने फील्ड में अभी अपने पीक पॉइंट पर हैं, लेकिन कभी ना कभी उन्होंने डिप्रेशन का सामना किया है। अगर हम क्रिकेट में जाते हैं तो विराट कोहली का नाम आता है, उसने भी एक बार डिप्रेशन का शिकार हुआ है। आप बॉलीवुड में जाते हैं तो बहुत सारे एक्टर एक्ट्रेस हैं, दीपिका पादुकोण से लेकर अनुष्का शर्मा से लेकर रवीना टंडन, इन्होंने तो आत्महत्या का भी प्रयास किया है, एक दो बार एक दो बार सुसाइड अटेम्प्ट भी किया है। आप हॉलीवुड में जाते हैं तो लेडी गागा है, एक बहुत बड़े कॉमेडियन हैं जिनका नाम जिम कैरी है। आ, आपको हैरी पॉटर सीरीज को जो लेखिका है रॉलिंग, उन्होंने भी डिप्रेशन में गए हुए हैं, उन, वो भी एक बार डिप्रेशन में चले गई है। आप इंग्लैंड के जो प्रिंस जो चार्ल्स है, उनका जो लड़का है प्रिंस हैरी, जब उसकी माँ का डेथ हुआ था डायना का, तो वो भी डिप्रेशन में चला गया था। माइकल फेल्प्स, जिसके नाम पर बहुत सारे रिकॉर्ड हैं, 22 ओलंपिक का रिकॉर्ड है, वह भी डिप्रेशन में जा चुका है। उसके नाम पर पूरे विश्व में एक अनोखा रिकॉर्ड है, एक ही ओलंपिक में 8 स्वर्ण पदक, एक ही ओलंपिक में। अन्ना हजारे, जिसने भारत का इतिहास बदला है, वो भी रेलवे लाइन पटरी पर कटने चले गए थे। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हमको ये कहते हैं उन्होंने अपने जीवन से शिक्षा, वो भी सारे लोग डिप्रेशन में गए हैं और डिप्रेशन से उन्होंने बाहर भी आया है और इस समाज में अपने फील्ड में बहुत नाम भी कमाया है। बहुत सारे बच्चे जब एग्जाम में फेल होते हैं तो सुसाइड अटेम्प्ट करते हैं। इस पर एक मैंने कहीं पढ़ा था, एक बार एक लड़का 12वीं में फेल कर गया और वह सुसाइड करने जा रहा था। वह पुल पर से नीचे छलांग लगाने ही वाला था, तब तक उधर से एक राहगीर गुजरा। उसने उस बच्चे से पूछा, बाबू ये क्या करो? तो उस बच्चे ने बोला, जब मैं अपने एग्जाम में 12वीं के एग्जाम में फेल कर गया हूँ और मैं सुसाइड करने जा रहा हूँ।
तो उस राहगीर ने कहा जब बस मेरे दो मिनट बातें सुन लो, अगर फिर उसके बाद तुम अपना सुसाइड कर लेना। बोला बोला जल्दी बोलिए क्या बात है। तो इस इंसान ने बोला अच्छा एक बात बताओ, तुम सुसाइड करोगे तो इससे क्या तुम्हारी समस्या का समाधान हो जाएगा, क्या तुम्हारे रिजल्ट पॉजिटिव आ जाएंगे? तो बोला नहीं, कम से कम मैं अपने आप को इस, इस परेशानी से मुक्ति पाना चाहता हूँ। बोला यार तुम परेशानी से मुक्ति नहीं पाओगे और तुम परेशानी से घिर जाओगे। तो उस लड़के ने पूछा कैसे? तो इस इंसान ने बताया तुम सुसाइड करोगे, तुम्हारी मृत्यु होगी, अगले जन्म लोगे, फिर तुम्हें नर्सरी से पढ़ना पड़ेगा। और तुम सोचो अभी तुमको सिर्फ अगले साल सिर्फ बारहवीं का एग्जाम पास करना है, एक साल अगले बार, इस बार तुम असफल हो गए, कोई ज़रूरी नहीं कि अगले बार भी असफल हो जाओ, तुम्हें बस एक एग्जाम देना है। अगर तुम सुसाइड करते हो तो फिर इस लंबा तुमको एग्जाम देना पड़ेगा। उस बच्चे को जब ये बात समझ में आई तो बोला जय सुसाइड कैंसिल, और वहाँ वहाँ से चला गया। रिलेशनशिप का ब्रेकेज, रिश्ते का टूटना, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का छोड़ कर चले जाना, इस पर तो कभी-कभी मैं अपने स्टूडेंट से कहता भी हूँ यार भाग्यशाली है जो बच गया। ऐसे मौके पर एक बहुत बड़े कवि है, उनकी एक कविता दो लाइन मैं यहाँ पे कहना चाहता हूँ। उनकी एक कविता है, लंबी कविता है। उन्होंने कहा क्या है, इस ज़माने में एक तू ही तो नहीं, इस ज़माने में और भी हैं, तू ना सही कोई और सही, कोई और ना कोई और सही, एक तू ही तो नहीं, इस ज़माने में और भी बहुत हंसी है। उस कविता के माध्यम से उन्होंने कहने का यह प्रयास किया जो छोड़ो इस सब चक्कर, तितलियों के पीछे मत भागो, अपने बगीचों को इतना हरा भरा बनाओ जो तितलियां खुद ब खुद आएगी। कहने का मतलब अपनी सारी ताकत, अपनी सारी एनर्जी खुद के इन्वेस्टमेंट पर लगा, खुद को डेवलप करो, खुद को बिल्डअप करो, खुद को मजबूत बनाओ और इतना ताकतवर बनाओ जो तुमसे नफरत करते हैं और जो तुमसे दूर जाना चाहते हैं वह खुद ब खुद एक दिन लौट कर आएंगे। बहुत सारे साइंटिफिक रिसर्च ये बताते हैं कि 90% सुसाइड के समय इंसान मेंटली त्रस्त रहता है, जिसका मुख्य वजह है स्ट्रेस एंड डिप्रेशन। आदमी रेगुलर अगर स्ट्रेस में रहे तो वह डिप्रेशन में कन्वर्ट हो जाता है। जब वह डिप्रेशन में रहता है तो उसके अंदर सिर्फ नकारात्मक बातें आती हैं और वह सोचता है कि उसके पास बस एक ही सॉल्यूशन है, वह सॉल्यूशन है सुसाइड, और वह सुसाइड की तरफ जाता है। वैसे इंसान इस स्थिति में पहुंचने की बहुत सारे वजह हो सकती है। मेंटल अगर उसका कंडीशन डिस्टर्ब होता है तो इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं। जिससे आप कोई शारीरिक बीमारी से परेशान है, लंबे समय से परेशान है, वह आपकी बीमारी ठीक नहीं हो रही है, तो इंसान के पास एक ही सॉल्यूशन आता है जब हम सुसाइड कर लें। असफल हो गए आप किसी भी सेक्टर में, लगातार असफलता आपको मिल रही है, तो इंसान थक हार कर सुसाइड को चुनता है। भावनात्मक ब्रेकेज होना, भावनात्मक रूप से आपको कोई डैमेज करता है, उस इंसान में भी आदमी थक हार कर सुसाइड को ही चूज करता है। बहुत ज़्यादा आर्थिक नुकसान भी आदमी को डिप्रेशन या सुसाइड की तरफ लेकर जाता है। हद से ज़्यादा गुस्सा, ये भी एक रीजन में देखा गया है।
हीन भावना से ग्रसित होना, अपराध बोध जिसको कहते हैं। कभी-कभी इंसान जाने अनजाने में कोई उससे गलती हो जाती है जो बार बार अंदर ही अंदर उसको खाया जाती है, और जब ये लंबी हो जाती है तो उसको डिप्रेशन में लेकर जाता है, फिर वो सुसाइड का रास्ते को चुनता है। तो मेरा मानना क्या है, अगर, अगर इन सारी बातों को अगर एक बार गौर से सोचा जाए तो आप डिप्रेशन से बच भी सकते हैं और दूसरे को बचा भी सकते हैं। अमेरिका की एक संस्था है जिसने इस पर स्टडी किया है और उन्होंने अपने स्टडी से कंक्लूजन निकाला है, अगर इंसान चाहे तो ऐसी घटनाएं को बहुत आसानी से रोक सक, रोका जा सकता है। अगर कोई इंसान आपके पास आता है और ये कहता है कि मैं सुसाइड करने के बारे में सोच रहा हूं या सुसाइड करने का विचार रखता हूं, इसका मतलब ये नहीं है जो वह सनकी है, वह पागल है। वह आपसे इनडायरेक्टली मदद की अपील कर रहा है। वह चाह रहा है कि आप उसकी बातों को सुनें, उसकी बातों को समझें और उसके अंदर जो हलचल मचा हुआ है, उसके मानसिक रूप से जो वह परेशान है, उस परेशानियों को आप दूर करें। दूर ही नहीं करें, दूर करने के जो रास्ते हैं आपके अनुसार जो सही है उसको रास्ते बताएं। मैं दावे के साथ कह सकता हूं, अगर आप उसकी बातों को ध्यान से कुछ मिनट या कुछ घंटे समझ जाएं या सुन ले, ठीक से सुन ले और बस उसके सर पर हाथ फेरते हुए कहें, यार ये कोई बड़ी बात नहीं है। आप उसको ये भी कहें जब मैं भी, मैं भी कभी इस डिप्रेशन में गया था। आप हो सके तो बहुत बहुत जितने भी महापुरुष है उस कुछ महापुरुषों का एग्जाम्पल उसके सामने रखें। कोई बात नहीं, इंसान है, इंसानी फितरत है, इंसानी नेचर है, इंसान कभी-कभी चला भी जाता है, अवसाद में चला भी जाता है, डिप्रेशन में चला भी जाता है। तो उसको आप समझाने का प्रयास करें, ज़िंदगी बहुत अनमोल है, ज़िंदगी के महत्व के बारे में समझाएं, समस्या के बारे में, उसके समाधान के बारे में समझाएं। सबके ज़िंदगी में ये फेज आता है और उस फेज से निकलने के जो रास्ते हैं उसको सुझाएं। मैं दावे के साथ कह सकता हूं वह इंसान बहुत जल्द डिप्रेशन से बाहर भी आएगा और अपनी ज़िंदगी को एक बार फिर से खुशहाल करेगा। तीसरा कारण, भाग दौड़ वाली जीवन शैली। आप देखिएगा अपने चारों तरफ सराउंडिंग में सारे लोग भाग रहे हैं और इस भाग दौड़ की आपाधापी में इंसान ठीक से आराम नहीं कर पा रहा है, प्रॉपर रेस्ट नहीं ले पा रहा है। दो चार दिन तो सबके ज़िंदगी में आता है ऐसे समय, लेकिन अगर यह लगातार है, कंटिन्यूअसली है, तो आप धीरे धीरे स्ट्रेस की तरफ जाइएगा। स्ट्रेस आपको डिप्रेशन की तरफ लेकर जाएगा। भाग दौड़ की आपाधापी में इंसान ठीक से आराम नहीं कर पा रहा है, प्रॉपर रेस्ट नहीं ले पा रहा है। दो चार दिन तो सबके ज़िंदगी में आता है ऐसे समय, लेकिन अगर यह लगातार है, कंटिन्यूअसली है, तो आप धीरे धीरे स्ट्रेस की तरफ जाइएगा। स्ट्रेस आपको डिप्रेशन की तरफ लेकर जाएगा।
ज़्यादा काम, ज़्यादा पैसा कमाने की चाहत, मेरे पड़ोसी के पास बहुत अच्छा बंगला है, घर है, मेरे पास नहीं है, ऐसी सोच, मेरे पड़ोसी के पास, मेरे कलीग्स के पास अच्छे अच्छे गाड़ी है, मेरे पास नहीं है, ऐसी सोच। और इस सोच के चलते हम लोग कर्ज लेते हैं और कर्ज में धीरे धीरे हम लोग इतने डूब जाते हैं जो आपको मानसिक रूप से ये बहुत परेशान करता है। आप और आप जब आप मानसिक रूप से परेशान रहिएगा तो आपके दिलो दिमाग से लेकर मन मस्ती को धीरे धीरे खोखला कर देगा और आप एक गहरी खाई की तरफ चले जाएंगे। अगर आप अपने इस भाग दौड़ वाली जीवन शैली से परेशान हैं तो एक छोटा सा मेरा सलाह है, आप योग करें, प्राणायाम करें, कभी मौका मिले तो ऑफिस से छुट्टी लें, टूर पर चले जाएं, पिकनिक पर चले जाएं, दोस्तों के साथ बैठकर चाय की चुस्की लें, गप्पे लड़ाएं। और मैं ये मानता हूं कि आपकी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी। एक बार कर कर देखिए, ज़िंदगी आपकी बहुत बेहतरीन हो जाएगी। अक्सर लोग कहते हैं, आप सुने भी होंगे अपने अगल बगल में, ज़्यादा वर्क करने से इंसान थक जाता है, ऐसा लोग मानते भी हैं, कहते भी हैं जब मैं जब बहुत ज़्यादा वर्क करता हूँ मैं थक गया हूँ, मैं तनाव में हूँ, स्ट्रेस में हूँ। इस संदर्भ पर मुझे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक इंटरव्यू याद आता है। उस इंटरव्यू में उन्होंने कहा था क्या, जे मैं अगर काम नहीं करता हूं तो थक जाता हूं। लोग ज़्यादा काम कर कर थकते हैं और मैं अगर काम नहीं करता हूं तो मैं थक जाता हूं, मैं तनाव में रहता हूं। और उनका इस परिप्रेक्ष्य पर एकदम उल्टा सोच है। मैं भी यही चाहता हूं, मेरा भी यही मानना है, इंसान काम के चलते नहीं थकता है, इंसान अपने जो पर डे जो डेली रूटीन है उसे नहीं थकता है। आप मानसिक रूप से कब थकते हैं? जब आप अपने काम से प्यार नहीं करते हैं या आप अपने काम से भागना चाहते हैं, वैसे परिस्थिति में आप अपने काम से थके हुए महसूस करते हैं। चौथा पॉइंट जो आजकल सबसे ज़्यादा कॉमन है, सोशल मीडिया का हमारे जीवन में प्रभाव। Print media, electronics media, television, films, advertisement etcetera पर जो दिखाया जाता है उसका हमारे जीवन पर बहुत गलत असर पड़ रहा है। घंटों रील्स को देखना, यूट्यूब पर जाकर उलूल जुलूल वीडियो को देखना और वैसा बनने का प्रयास करना, उस तरह करने का प्रयास करना, अगर नहीं कर पा रहे हैं तो आपके अंदर एक हीन भावना आती है, आपके अंदर एक चिड़चिड़ापन आता है और ये चिड़चिड़ापन आपके अंदर डिप्रेशन की नींव डालता है। व्हाट्सएप पर मैसेज करना, मैसेंजर पर मैसेज करना, व्हाट्सएप पर कुछ उल्टा पुल्टा मैसेज आ गया तो मूड ऑफ हो जाना, फेसबुक पर लाइक्स नहीं आना, ये भी आपके मूड को ऑफ कर देता है। अगर, अगर इसको आसान भाषा में कहा जाए तो आपके जीवन की जो चाबी है, ज़िंदगी की जो चाबी है, सोशल मीडिया के पास है। सोशल मीडिया जब चाहे आपके मूड को बना सकता है, सोशल मीडिया जब चाहे आपके मूड को बिगाड़ सकता है। यानी दूसरे शब्दों में हमारी ज़िंदगी सोशल मीडिया के गिर्द ही घूम रही। और क्या आप चाहेंगे कि आपकी ज़िंदगी की चाबी किसी दूसरे के पास रहे, जो जब चाहे आपकी ज़िंदगी की चाबी को घुमा दे और आपको परेशान कर दे? इन बातों पर सोचिएगा ज़रूर। आजकल हम लोग बहुत खतरनाक दौर से गुजर रहे हैं और सबसे बड़ी बात यह है, सबसे खतरनाक इंस्ट्रूमेंट आपके पॉकेट में या पर्स में है, जो आपके ज़िंदगी को बहुत हद तक प्रभावित कर रहा है। सोशल मीडिया, टीवी, मोबाइल जो भी है, अगर हमारे वर्क पावर को घटा रहा है, हमारे काम करने की क्षमता को घटा रहा है, हमारे डेली रूटीन से हमारे सोने का जो समय है उसमें कटौती कर रहा है, हमारे पढ़ने का समय को कटौती कर रहा है, हमारे काम करने के जॉब पर अगर हम जाते हैं, ऑफिस में जाते हैं, अगर उस समय से कटौती कर रहा है तो ये हमारे लिए बहुत ही घातक है। इस पर एक बार सोचने की ज़रूरत है और आप सोचिएगा ज़रूर, ये आपके आई को, आपके हार्ट को और साथ ही साथ आपके बहुत सारे सिस्टम को डिस्टर्ब कर रहा है और ये सारे सिस्टम डिस्टर्ब होंगे और धीरे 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 आप परेशान होंगे, स्ट्रेस की तरफ जाएंगे और यही स्ट्रेस एक दिन आपके लिए घातक होगा। डिप्रेशन से बचने का सबसे सर्वोत्तम तरीका यह है कि आप अपने आप को उससे ज़्यादा ज़रूरी विकल्पों, विकल्पों के तरफ मोड़ दें। उलझाने के नहीं, सुलझाने का प्रयास करें। समस्या नहीं, समाधान की तरफ ध्यान दें। ज़िंदगी बहुत ही अनमोल है, इसको यूं ही नष्ट नहीं करना चाहिए। इन्हीं बातों के साथ आप अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अगले वीडियो में मैं फिर से इसी मुद्दे पर एक बहुत ही सेंसिटिव कहानी लेकर आ रहा हूं। तब तक के लिए अलविदा।